साथ हैं श्री दिलीप कुमार जी दुबे उर्फ D K.DUBEY. श्री दुबे संविधान विशेषज्ञ हैं। जम्मू कश्मीर पर विशेषज्ञता हासिल करने वाले श्री दुबे आपको अक्सर टीवी डिबेट्स में संविधान पर अपनी विशेष राय रखते हुए दिखते हैं। उनकी व्याख्या व सटीक उद्धरणों से लाखों लोग न केवल प्रेरणा लेते हैं बल्कि संपूर्ण समझ व ज्ञान हासिल कर लेते हैं, जिससे एक जागृति उत्पन्न होती है। उदाहरण के तौर पर स्थानीय निकाय, जिन्हें हम लोकल बॉडी कहते हैं, वास्तव में वो क्या हैं, उनके कर्तव्य व उनके अधिकार क्या हैं, इस विषय पर ज़्यादातर लोग अनभिज्ञ हैं। स्थानीय निकायों के वास्तविक स्वरूप के बारे में श्री दुबे जी की विशेषज्ञता भी अद्वितीय है। हम आज इसी विषय पर बात करने जा रहे हैं। दुबे जी, स्थानीय निकाय के बारे में बताएंगे आप। कॉमन मैन जो समझ रहा है, जितना उसको हासिल है, जितना उसको ज्ञान है, क्या उससे आगे उसके अधिकार हैं?
नहीं, अब सवाल ये पैदा होता है कि कॉमन मैन को कितना मालूम है, लेकिन फिर भी भारत में हमने जो लोकल गवर्नमेंट का कॉन्सेप्ट दिया है, गांधी जी भी ऐसा कहा करते थे, और अगर आप समृद्ध भारत उठाएंगे तो समितियां बनी हुई हैं, गांव के लेवल से, गांव से सिस्टम शुरू होता है। उसको ऐसे मानकर चलिए कि आपके पास एक छोटी सी टेरिटरी, एक गांव है, एक मोहल्ला है। अगर उस मोहल्ले में हमें सारी चीजें पूर्ण हो जाएं और उसकी व्यवस्था करने वाला व्यवस्था का व्यवस्थापक अपने को मिल जाए, उसकी चिंता करने वाला व्यक्ति अपने को मिल जाए, तो आप मुझे बताइए राष्ट्रीय सरकार और राज्य सरकार की क्या आवश्यकता है आपको? पुराने सिस्टम में जब अंग्रेज यहाँ पर शासन करने आया तो एक डॉक्यूमेंट में 1803 का पढ़ रहा था, तो सब छोटे-छोटे जिले बारह-बारह लाख रुपए का रेवेन्यू देते थे, जिनके पास कोई व्यापार नहीं था। कहां से देते थे? वो जो खेती हो रही है, छोटे व्यापार हो रहे हैं, छोटा आर्टिसंस काम कर रहे हैं, कुछ लकड़ी का काम करने वाले हैं या लोहे का काम करने वाले हैं, छोटे-छोटे व्यापारी, उनसे जो कलेक्शन हो रहा है उससे राज्य को जा रहा है। और राज्य उसका क्या करता है? हमारे यहां व्यवस्था सदैव से ये रही है कि छोटी यूनिट काम करेगी और बड़ी यूनिट सुरक्षा देगी। बड़ी यूनिट सुरक्षा के साथ-साथ बाह्य सुरक्षा देगी, अं-, अंदर की सुरक्षा देगी, इंफ्रास्ट्रक्चर देगी। और आपको जो असुविधा होती है कनेक्टिविटी की, कम्युनिकेशन की, वो कम्युनिकेशन कनेक्टिविटी पूरी करेगी। ये व्यवस्था है। इसका मतलब ये हो गया कि अगर विकास करना है आपको, विकास जिसको वाकई में विकास कह रहे हैं, तो आपको सबसे छोटी यूनिट जहां पर बनी हुई है उसमें जो व्यवस्था भारत ने ऑलरेडी बना रखी है, जैसे मैं बात कहूं तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन अपने पास लागू है, अब वो अलग बात है कि किन्हीं राज्यों ने उसको पूरा लागू किया है, किन्होंने कुछ प्रावधानों के साथ लागू किया है, लेकिन व्यवस्था है, क्योंकि नगर महापालिका पहले भी थी। जब तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन आया था, उससे पहले नगर महापालिकाएं UTTER PRADEsh जैसे प्रदेशों में थी, ग्राम पंचायतें यहाँ पर बनी हुई थी, जमींदारी एवोल्यूशन आ चुका था, जमींदारी खत्म हो चुकी थी, लैंड रिफॉर्म आ चुके थे। इन व्यवस्थाओं में जब हम ये कहते हैं तो इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि लोकल बॉडीज का सबसे ज्यादा और सबसे महत्वपूर्ण रोल है किसी भी देश के विकास के लिए। क्यों ऐसा है, आप मुझे बताइए कि मैं एक घर का, एक एक लोकल बॉडी का, नगर महापालिका का या नगर पालिका का जो भी बॉडी है, उसका मैं एक सामान्य नागरिक हूं, मेरे कोई पॉलिटिकल लिंक नहीं है, मुझे कुछ नहीं। मेरी सरकार कौन सी है? मुझे केंद्र सरकार से क्या चाहिए? केंद्र सरकार का काम है बाह्य सुरक्षा देना, एक्सटर्नल पॉलिसी देखना। केंद्र सरकार का काम है कम्युनिकेशन देखना। मेरा तो कोई उससे वास्ता ही नहीं है। अब आ जाइए राज्य सरकार पर, तो राज्य सरकार का काम है राज्य में सुरक्षा देना, इंटरनल सुरक्षा देना, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर उसके पास होता है। इसके अतिरिक्त कानून बनाना राज्य के लिए, ये उसका काम है। मेरा जो विषय आएगा वो तो नगर महापालिका से आने वाला है। मेरी नाली, मेरे ड्रेनेज की समस्या है, नगर महापालिका करेगी। मेरा मकान बनना है, नगर महापालिका के पास होगा। मेरा दाखिल खारिज होना है, नगर महापालिका करेगी। मेरी बिजली की समस्या है, नगर महापालिका करेगी। मुझे अपने बच्चे को स्कूल भेजना है, नगर महापालिका के पास स्कूल होते हैं। मेरे घर में कोई स्वास्थ्य संबंधी समस्या है, नगर महापालिका के अपने स्वास्थ्य केंद्र होते हैं। मेरे घर के किसी भी प्रकार का नक्शा, समस्या जो भी है, वो मेरी सरकार कौन सी है? मेरी सरकार तो निश्चित रूप से नगर महापालिका है। और मजे की बात यह है कि हमारे यहां लोकल बॉडीज भी इंडिपेंडेंट बॉडी हैं, मतलब ऑटोनॉमस बॉडी हैं। संविधान के आर्टिकल 12 और आर्टिकल 13 में जो राज्य की परिभाषा है, उस परिभाषा में लोकल बॉडीज अलग से हैं। वो कहता है राज्य का मतलब क्या? राज्य का मतलब केंद्र सरकार, पार्लियामेंट, राज्य सरकार, राज्य की विधानसभा, और फिर वो कहता है लोकल बॉडीज। इसका मतलब ये हो गया कि लोकल बॉडी जो आपकी बनी हुई है वो स्वायत्त बॉडी है, और सामान्य आदमी, आम आदमी का जो सबसे ज्यादा वास्ता किसी से पड़ने वाला है वो लोकल बॉडी से पड़ने वाला है। मेरी सरकार, सामान्य आदमी की सरकार तो लोकल बॉडी है। इसलिए लोकल बॉडी को यह समझना होगा कि उसका रोल क्या है, और लोकल बॉडी से ज्यादा सामान्य जनों को यह समझना होगा कि मेरी सरकार कौन है। हमने केंद्र सरकार पर ज्यादा जोर देना है कि राज्य सरकार से ज्यादा संपर्क करना है कि मुझे मेरी लोकल बॉडीज में जो अधिकार कर्तव्य हैं मेरे, या जो मेरे काम हैं, उन विषयों की जानकारी मुझे ज्यादा हो।
इसके लिए आपको एजुकेशनल प्लान चलाने पड़ेंगे, अवेयर अवेयरनेस लानी पड़ेगी। और खासतौर से जब लोकल बॉडीज की सरकार बनती है तो उस सरकार बनाने में भी आम आदमी को यह ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि मेरी सरकार यही है। इसलिए हमें लगता है कि लोकल बॉडीज का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है।
अब ये समझाए कौन नागरिक को?
नहीं, ये तो आप पत्रकार हैं, आपका काम है,
ये मेरा काम है। वो वो तमाम चीज़ों का कुल मिलाकर के अभी तक 2022 तक क्या ये क्या परसेंटेज आप समझते हैं जिसको ये जानकारी होगी कि मेरी सरकार ही यही सरकार है?
आप पत्रकार हैं। है जब जागे तभी सवेरा, जब से शुरू हो तब से सवेरा। सवेरा तो आपका शुरू हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस से, कि उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता के बाद या स्वतंत्रता के समय, जिस समय पाकिस्तान का विभाजन हुआ, भारत का विभाजन हुआ, पाकिस्तान बना था, बांग्लादेश बना था, उस समय से ही आपको जागरूकता अभियान चलाने चाहिए और प्रत्येक व्यक्ति को यह जानना चाहिए कि मेरे अधिकार कर्तव्य क्या है। आप कानपुर में रहते हैं, कानपुर ने पाकिस्तान बनाया।
वो कैसे?
भाई अभियान कहां से चले? लखनऊ से, अवध से, कानपुर से, अलीगढ़ से। ये मेन केंद्र हुआ करते थे उस समय, Delhi, आगरा। और जब पाकिस्तान बना तो वहां लोग गए कहां से भाई? वो तो यहीं से गए, यहां पर मेन केंद्र थे कानपुर में। आज भी आपको ये अंदाजा है कि जिसमें आईएसआईएस पकड़ना शुरू करती, वो आईएसआईएस के लोग यहां पाए जाते हैं। आप देख लिए पीएफआई के लोग यहां पाए जाते हैं। अगर देश में कहीं अभियान चल रहा है और सौ लोग पकड़े गए तो ऐसा होता कभी नहीं देखा मैंने कि दस लोग कानपुर के ना हो या अलीगढ़ के ना हो।
कानपुर
तो ये अभियान तो आपको उन्नीस सौ सैंतालीस से चलाने थे, केवल वही नहीं बाकी जितने हैं। अब जैसे मैं आपको एक, एक उदाहरण देता हूं, कानपुर ने पाकिस्तान बना दिया, लोग पाकिस्तान चले गए। अब वो स्ट्रेटजी खेल कर गए, क्या खेल कर गए कि दस लाख अड़तीस हजार किलोमीटर का पाकिस्तान भी ले लिया और कानपुर अलीगढ़ जैसे स्थानों पर, कानपुर, अलीगढ़, अवध जिनकी बात मैं कर रहा हूं, आगरा, इन स्थानों पर दस भाइयों में से आठ भाई चले गए, दो भाई यहां छोड़ गए या एक भाई यहां छोड़ गए, और जो प्रॉपर्टी थी वो प्रॉपर्टी तो सरकार की हो जानी चाहिए थी या जो वहां से माइग्रेंट आए उनकी हो जानी चाहिए थी। वो प्रॉपर्टी उनको मिलने की बजाय उस पर वो वक्फ बनाकर छोड़ गए, वक्फ अल औलाद बनाकर छोड़ गए। आज वो क्लेमें कर रहे हैं। तो किसकी जिम्मेदारी थी कि वो रिकॉर्ड मेंटेन करे? किसके पास ये रिकॉर्ड था?
लोकल पार्टी का।
ये लोकल बॉडी का काम है ना। लोकल बॉडी घर घर घुस रहा था, बाथरूम कितने, लेटरिन कितने, रास्ता कहां से निकला है, दरवाजा कहां से निकला है, आपने इधर ये ये कॉरिडोर कैसे बना लिया, आपने छज्जा, तो छज्जा आप तुड़वा रहे हो ठीक है, आपका काम है, लेकिन सच सत्य ये है कि 100% रिकॉर्ड लोकल बॉडी के पास है कि हमारे कितने मंदिर हैं। आज वो चमनगंज बेगमगंज आपके यहाँ मंदिर ढूँढने जा रहे हैं, ये तो सैंतालीस में ही ढूँढने जाने थे कि ये मंदिर जो बने हुए हैं इन मंदिरों का संरक्षण सरकार करे, क्योंकि वो क्षेत्र खाली हो गए, माइग्रेशन हुआ, इमिग्रेशन हुआ, आबादी इधर की उधर गई, उधर से इधर आई, सब ठीक है। लेकिन आज आप जिस प्रकार से शत्रु संपत्ति ढूंढ रहे हैं, वो शत्रु संपत्ति कहां है? वो संपत्तियां कहां गई जो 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 पाकिस्तान चले गए? वो तो आज भी यहीं पर है ना, और वो संपत्तियां आज भी कब्जे में हैं। कौन बताएगा? लोकल बॉडी बताएगी ना कि भाई ये संपत्ति मेरे रिकॉर्ड में सन 1946 में इस इसके नाम चढ़ी हुई थी और आज 1946 के बाद इतने लोग चले गए, क्योंकि लोकल बॉडीज के बाद एक एक व्यक्ति का हिसाब रहता है। आप ये तो मानते हैं ना कि लोकल बॉडी के बाद एक एक व्यक्ति का हिसाब रहता है। आपने घर में तीन बाथरूम सैंक्शन कर रखे हैं, चौथा बना लेते हैं तो लोकल बॉडी आप पर टैक्स लगा देती है। तो वो जब बाथरूम आपके जानते हैं तो वो एक एक चीज जानते हैं, ये लोकल बॉडी का काम है। फिर मुझे बताइए, लोकल बॉडी के पास सफाई कर्मचारी होता है, लोकल बॉडीज के पास म्यूटेशन के लिए अधिकारी होता है, लोकल बॉडीज के पास इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट होता है, लोकल बॉडीज के पास रेवेन्यू डिपार्टमेंट होता है। लोकल बॉडीज अगर चाहें तो एलआईयू को फेल कर, एलआईयू जहां फेल होती है वहां सिर्फ लोकल बॉडी काम कर सकती है। उसके पास इतने कर्मचारी घर घर में घुसा हुआ है, अगर वो सही से इंफॉर्मेशन तंत्र विकसित कर ले तो राज्य सरकार को यहां एफर्ट ज्यादा करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। आपको ये जो दस दस जब अभियान चलाते हो तो पकड़ते हैं, ये आपको अभियान चलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये सारी जिम्मेवारी लोकल बॉडीज की थी, नहीं अभियान चला पाए, नहीं कर पाए। हम इस चक्कर में बने रहे, केंद्र में नेहरू जी बैठ गए हैं, हम इस चक्कर में पड़े गए पड़े रहे कि राज्य में सरकार बैठी हुई। हमने ध्यान ही नहीं दिया कि असली सरकार तो जो गांधी जी कहा करते थे वो सरकार तो हमारी लोकल बॉडी में थी, हमारी नगर महापालिका में थी, हमारी ग्राम पंचायत में थी, हमारी जिला पंचायत में थी, हमारी नगर पंचायत में थी। उस पर कौन काम करेगा? मुझे लगता है कि अगर इस पर सही से काम कर लिया जाए, अभी चुनाव का समय, यस, अब देखिए जब जागे तभी सवेरा। वक्फों के खेल सन 1946 से खेले जा रहे हैं, खुले तो अभी खुलने शुरू हुए पिछले दो वर्ष से, खुलने शुरू हुए तो सामने लोगों के आया, कोर्ट भी इस समय एक्टिव हो रहा है। जो लोग, जो कोर्ट कभी ये कहा करता था कि भाई ये तो ऑटोनॉमस बॉडी है, वो कोर्ट आज ऑर्डर कर रहा है ना, कह रहा है कि आप हमें बताइए कि आप ये प्रॉपर्टी कहां से लाए।
उसको उसको लग रहा है कि ये सब फेल हुए हैं।
अब भाई जैसे अवेयरनेस आएगी वैसे वैसे काम होगा। तो अगर हम वक्फे अभी खोल सकते हैं, क्रिश्चियन प्रॉपर्टियां, अभी देखिए केरला हाई कोर्ट का परसों का एक जजमेंट है। केरला हाई कोर्ट ने यह कहा कि भाई ये जो चर्च बना हुआ है ये टोटल इलीगल है, और इसने प्रॉपर्टी सरकारी, इन लोगों ने प्रॉपर्टी सरकारी कवर करके रखी हुई है, ये बेच रहे हैं, उस पर एनजीओ बना लेते हैं, उस पर सोसाइटी बना लेते हैं, ये बेच रहे हैं, उस पर मुकदमा हो गया, वो सुप्रीम, वो हाई कोर्ट आ गया, हाई कोर्ट ने राज्य सरकार को लिखा और फिर केंद्र सरकार को लिखा और ये कहा कि भाई रिलीजियस इंस्टीट्यूशन के नाम से, ये रिलीजन के नाम से, चाहे वो वक्फे हों चाहे ये चर्च हो, ये सब इंक्रोचमेंट हंड्रेड परसेंट सरकारी संपत्ति का किए हुए हैं, इस पर आपको यूनिफॉर्म लॉ क्यों नहीं बनाते? अब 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 ये तो उनकी बात हो गई, लेकिन डेटा सर्वे, डेटा कलेक्शन कौन करेगा, सर्वे कौन करेगा? ये तो लोकल बॉडी का काम है ना कि वो ये कहे कि भाई हमारे क्षेत्र में चार चर्च हैं, इनका रिकॉर्ड ये कहता है कि सन 1945 में, 1940 में, 1927 में, उन्नीस अठारह सौ तिरपन में ये बना था, ये संपत्ति इनके नाम चढ़ी जरूर है, लेकिन इसका रिकॉर्ड ऐसा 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 ऐसा। जिस जहां पर डेवलपमेंट अथॉरिटी बैठी हुई है, जैसे आपके कानपुर में केडीए बैठी हुई है, तो केडीए तो बहुत बाद में बना, तो केडीए से भी कोऑर्डिनेशन, केडीए तो केवल कोऑर्डिनेशन का काम कर रहा है, रिकॉर्ड तो उनके पास है। फिर हम कहें रेवेन्यू बोर्ड यहां पर बैठा होगा, आपके यहां रेवेन्यू बोर्ड बैठा होगा, कलेक्टर बैठा होगा, इनके बीच में कोऑर्डिनेशन जो मूल इकाई है वो कौन है? वो मूल इकाई जहां से ये सब कुछ शुरू होगा वो केवल और केवल लोकल बॉडी है। इसको अपना रोल जिस दिन समझ में आ जाएगा, जिस दिन लोकल बॉडी को अपने देश में रोल समझ में आ जाएगा, आपका देश अपने आप राज्य राम राज्य हो जाएगा। राम राज्य केंद्र से शुरू हुआ इस समय।
सवाल दुबे जी फिर वहीं पर आकर अटकता है। एक तरफ तो आम नागरिक को जानकारी नहीं है, ठीक, और क्या इनको जानकारी है अपने अधिकारों की, अपने कर्तव्य की?
अब उसके लिए क्या व्यवस्था होती मैं आपको बताऊं। जब आप नया IAS अधिकारी लेते हैं तो लाल बहादुर शास्त्री केंद्र में आप उसकी ट्रेनिंग प्रॉपर करते हैं। जब आप नया PCS ऑफिसर लेते हैं तो उसकी प्रॉपर ट्रेनिंग होती है। किसी भी प्रकार का जो सरकारी कर्मचारी है, जो जनप्रतिनिधि है, उसकी प्रॉपर ट्रेनिंग की व्यवस्था होनी चाहिए, उसका एक सिलेबस होना चाहिए, उस सिलेबस के अनुसार उसकी पढ़ाई। जैसे सभासद यहां से चुनकर जाता है तो लोकल बॉडीज की आंख नाक कान कौन है? चेयरमैन का मेयर यहां बन गया, मेयर के आंख नाक कान कौन है? उसका तो आंख नाक कान तो सभासद है। अब सभासद कानपुर जैसे बड़े जिले में 110 से ऊपर सभासद हैं, कुछ नॉमिनेटेड भी होंगे, सही आंकड़ा आप बताएंगे, नया परिसीमन के बाद क्या आएगा वो देख लेंगे। लेकिन उनका प्रशिक्षण अगर होगा सही से तो वो सारे वो काम जो करने चाहिए उसके लिए वहां सदन बैठता है, सदन में उसकी चर्चा होगी, उस पर विधि बनेगी, चूंकि लोकल बॉडीज ऑटोनॉमस बॉडी होती है, वो सब कुछ कर सकती है।
लेकिन फिर वो IAS के या PCS के चंगुल में नहीं चले जाते हैं अज्ञानतावश?
नहीं, वो तो देखिए, ये केवल IAS PCS के चंगुल की बात नहीं है। बात यहाँ पर यह है कि जिसको नॉलेज होगी, आज की तारीख में सरकार का मतलब नॉलेज है।
हिंदुस्तान की ये, ये समस्या नहीं है कि समस्या सिर्फ उठाई जाती है और समाधान प्रॉपर तरीके से नहीं ढूंढा जा रहा है।
इस समय कैंडिडेट का चुनाव करते समय सभी पार्टियों को, मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं कर रहा हूं, सभी पार्टियों को
हाँ, ये ये पॉइंट की बात है आपकी कि हाँ, आज की तारीख में क्या करें
आज की तारीख में आगे कैसे सुधरे, तो सभी पार्टियों को कैंडिडेट चुनते समय ये जरूर देखना चाहिए कि क्या कैपेबल है। खासतौर से मैं लोकल बॉडीज के चुनाव में इसलिए कहता हूं क्योंकि जब राज्य का चुनाव होता है तो एक बड़ा चुनाव, केंद्र का चुनाव होता है तो वो और बड़ा चुनाव है। लेकिन जब लोकल बॉडीज का चुनाव होता है तो जनरली ये देखा गया है कि जहां जिस लोकल बॉडी में जिसका प्रभुत्व है वो अपनी सीट 20-20 साल से निकाल रहा है, उसमें कैंडिडेट का महत्व थोड़ा कम है कि साहब कैंडिडेट की इक्वल इक्विटी हमें बहुत चाहिए ताकि पार्टी का वोट भी हो और कैंडिडेट का वोट भी हो, हमें बड़ा पॉलिटिशियन चाहिए जिसका अपना बेस हो। तो लोकल बॉडीज में ये देखा गया है कि जनरली पार्टी प्रिवेल कर जाती है। अब जहां पार्टी प्रिवेल कर जाए वहां पर आपको कैपेबल कैंडिडेट चुनना आसान हो जाता है, क्योंकि आपको मालूम है पार्टी का अपना वोट है, हम किसी को भी खड़ा करेंगे उसको निकाल लाएंगे। जिसका कहीं सपा का कब्जा है, कहीं बसपा का कब्जा है, कहीं भारतीय जनता पार्टी का होगा, कहीं कांग्रेस का होगा, सबको ये मालूम है कि ये हमारी स्थिति है। तो वो अगर इस प्रकार के कैपेबल कैंडिडेट ढूंढ लें कि भाई जिसको लोकल बॉडी में लोकल गवर्नमेंट्स गवर्नेंस का अच्छा अनुभव हो सकता है या अच्छा चला सकता है, तो हमें लगता है कि बहुत हद तक इसका सोल्यूशन निकाला जा सकता है। पहले तो राज्य सरकारें उनकी ट्रेनिंगें करवाएं, करवाती हैं, वो क्या उनका सिलेबस है पता नहीं, लेकिन करवाती हैं। फिर सभासदों की ट्रेनिंग का प्रोसेस रहता है, उनका क्या सिलेबस होता है पता नहीं, उस पर काम करने की आवश्यकता है। क्यों? क्योंकि ये बहुत पुराना तंत्र है। जैसे अभी आपने अमित शाह जी को सुना होगा दो दिन पहले, उन्होंने कहा कि भाई हम आईपीसी सीआरपीसी एविडेंस बदल रहे हैं। आवश्यकता है बदलाव की, जनता की डिमांड भी थी, और इसके अलावा आप 200 वर्ष का कानून कब तक चलाओगे? कानपुर नगर महापालिका का मैं आपको बताऊं, कानपुर जिला बना सन 1803 में, कानपुर 1878 तक, खासतौर से सत्रह सौ, अठारह सौ तिहत्तर हम कह लें, 1873 में जाजमऊ का युद्ध हुआ है अंग्रेजों का और इसका वजीर का, लखनऊ अवध का। फिर 1878 में ये कंटोनमेंट बोर्ड ले आए।
1801 में ये एनेक्स टेरिटरी हो गई। एनेक्स टेरिटरी मतलब है कि 1801 में वजीर ने ये संपत्ति दे दी ब्रिटिश कंपनी को। 1803 में उन्होंने जिला बना दिया। 1803 तक कानपुर कितना बड़ा था आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। उससे पहले का, कानपुर जिला नहीं हुआ करता था। कभी कानपुर कन्नौज का हिस्सा हुआ करता था, फिर वो कानपुर कभी कालपी का हिस्सा हुआ करता था। बहुत पहले आ, ये हिस्सा हुआ करता था, जनपद होता था, जनपद उसका नाम आज की तारीख में फर्रुखाबाद है। कभी वो पंचाल हुआ करता था, वहां का ये हिस्सा हुआ करता था, उसकी ये टेरिटरी होती थी। और यहां पर एक गांव कान्हापुर हुआ करता था। ये ब्रिटिश डॉक्यूमेंट में बता रहा हूं, अठारह सौ तिहत्तर, अठारह सौ इकतालीस के बंदोबस्त में ये उन्होंने उन्होंने कहा है कि इसके स्टेटस क्या था। तो उन्होंने कहा कान्हापुर या कहानपुर, ऐसा कुछ दो तीन शब्द उन्होंने कहे कि ये फिर बाद में इसको आपको आपको एक और बात बता दूं कि कानपुर का नाम खानपुर भी लोगों ने रखा।
बीच में
यस, कानापुर इसका ओरिजिनल नाम है, बिगड़कर खानपुर हुआ। 1773 की जो लड़ाई हुई, 1873 की, उस लड़ाई में अंग्रेज जब जीते हैं तो उन्होंने पुकार लगाई कौनपुर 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 कौनपुर, हमने कौनपुर जीत लिया। तो वो कानापुर, खानपुर और कानापुर में कंफ्यूज हुए तो उन्होंने कौनपुर शब्द इस्तेमाल किया। वो कौनपुर शब्द जो है फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जब जिला बनाया तो उसने कौनपुर ही इसका नाम रखा।
S U W N P U R, बारह हैं, बारह हैं इनके स्पेलिंग्स जो है।
हाँ, तो वो कौनपुर उन्होंने नाम रखा। हाँ, तो कौनपुर सरकारी रिकॉर्ड में सी ओ डब्ल्यू एन है, कौनपुर उन्होंने नाम रखा। और फिर यहां पर रेवेन्यू बोर्ड बनाया, धीरे से रेवेन्यू बोर्ड बनाकर यहां सिस्टम शुरू किया। गांव से इंडस्ट्रियलाइजेशन इसका शुरू होता है। अभी एक विलेज है और जैसे आज जाजमऊ है, उसका नाम उस समय ब्रिटिश रिकॉर्ड में सीमा मऊ हुआ करता था, सीमा मऊ। 1909 का अगर आप डॉक्यूमेंट देखेंगे, जो जब कानपुर जिला बन चुका था, 100 साल हो चुके थे, तो मुस्लिम आबादी केवल बेकनगंज हुआ करती थी, बहुत छोटी सी, और बाकी सब आबादी आपकी अपनी थी। मेयोर मिल यहाँ आ गई सबसे पहले, फिर एल्गिन मिल वो ले आए, फिर बीआईसी वो ले आए और आईटीसी ले आए। ये इंडस्ट्रियल एरिया बनाना शुरू कर दिया। फिर वो बिजली उसी समय ले आए, बिजली के बाद रेलवे ले आए, या कहें रेलवे और बिजली आगे पीछे आई है, कौन सा पहले आया कौन सा बाद में आया। और कानपुर में अगल बगल, चूंकि ये सेंट्रल पॉइंट हुआ करता था, अगल बगल की सारी लेबर आनी इकट्ठी शुरू कर दी उन्होंने, उसको मैनेजमेंट शुरू कर दी। इसलिए आप देखेंगे कानपुर में लेबर कॉलोनी सबसे ज्यादा है। कानपुर में आप देखेंगे चर्चों की श्रृंखला इतनी बड़ी है क्योंकि उन्होंने अपने दफ्तर बनाए थे, डीएम कार्यालय बनाया उसके बगल में चर्च बना लिया, डीएम कार्यालय बनाया उसके बगल में एक क्रिश्चियन कॉलेज बना लिया, क्राइस्ट चर्च बना लिया, डीएम कार्यालय जहां पर बनाया, छावनी जहां पर बना वहां एसोसिएट चर्च बना लिया, वो सरकारी जमीन पर। मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये सब सरकारी जमीन है, वो सरकारी जमीन उन्होंने सरकार ने, सरकार थी तो सरकार ने बनाना शुरू कर दिया और उन्होंने इसको विकसित करना अपने हिसाब से इसका तंत्र विकसित करना शुरू कर दिया।
आज़ादी के बाद भी हमने उनके तंत्र को नहीं तोड़ा और हम उसी तंत्र पर चलते रहे। उसका परिणाम ये आप आज भुगत रहे हो। अगर सैंतालीस के बाद आपने भारतीय तंत्र अडॉप्ट किया होता, लोकल बॉडीज का भी, जो ग्राम का है, लोकल बॉडी ग्राम का या जो जो शहर का टाउन एरिया जहां है वहां तंत्र क्या है वो समझिए। जिसने बढ़ई के घर में जन्म लिया, लकड़ी का काम करने वाला, जन्म से उसकी जॉब गारंटी है। लोहे का काम करने वाले की जन्म से गारंटी है। सुनार के घर में काम करने वाले को जन्म से गारंटी है। प्लेसमेंट जॉब का कोई चक्कर ही नहीं है। जिसने जहां जन्म लिया है उसका उस पर डोमेन है, उसका उसका विशेषाधिकार है, वो काम कर रहा है और रेवेन्यू सरकार ले रही है। सरकार उस तंत्र को, जो पुराना तंत्र है, उस तंत्र को ब्रेक किया है अंग्रेजों ने। उन्होंने कहा इस तंत्र को अगर ब्रेक ना किया तो यहां हम शासन नहीं कर सकते, क्योंकि यहां शासन की आवश्यकता ही नहीं है। भारत के हमारे पूर्वजों ने तंत्र इतना अच्छा विकसित करके रखा था कि हमें तो केवल सिक्योरिटी पर काम करना था। आप 1860 से पहले भारत में पुलिस नहीं है।
पंचायतें भी नष्ट कर
1860 में पुलिस इकट्ठी करनी शुरू करी। अठारह में सबसे पहले इंडियन पीनल कोड बनाया, जब एजुकेशन पॉलिसी मैकाले ले आया अठारह की, उससे पहले यहां पुलिस तंत्र ही नहीं, क्योंकि हमारा झगड़े का मतलब ही नहीं, हम सब प्लेसमेंट करते हैं, सबके जॉब हैं, सब नौकरी कर रहे हैं, सब काम कर रहे हैं और रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं। हमारा प्रोडक्ट बना तो बिकने के लिए भी तैयार है कि कौन खरीदेगा। हमारे गांव में ही हमारा परचेजर भी है और हमारे सुख दुख में अगर कमी पड़ती है तो गांव में वो व्यवस्था भी करता है। हमारे हमारे मोहल्ले में वो सारी चीजें जितनी होनी चाहिए आज भी है। वो हिंदुस्तान में तो आज भी अगर आप रूरल एरिया में चले जाएंगे तो सब कुछ है। और यहाँ अभी आप, आप एक सभासद के क्षेत्र में चले जाएंगे तो आपको इस प्रकार के एक सभासद के क्षेत्र में सब कुछ मिलेगा। वो तंत्र विकसित करें, सिक्योरिटी का इंतजाम करें, जो लोकल बॉडीज के काम हैं वो काम करें। मुझे लगता है कि हमारे देश को परम वैभव में ले जाने में सबसे बड़ा योगदान अगर किसी का हो सकता है तो वो लोकल बॉडीज का।
लोकल बॉडी का हो सकता
मेरा मानना ये है कि किसी भी लोकल बॉडी का जो जुरिडिक्शन लगता है उसका एक मॉडल अलग होता है और इसका सर्वे और इसका प्लान अगर कोई बना सकता है तो वो लोकल बॉडी बना सकती है, राज्य सरकार सहायक हो सकती है। जैसे कानपुर में बीआईसी बंद पड़ी है, कानपुर में आईसी आईटीसी बंद पड़ी है, कानपुर में बहुत सारी मिलें बंद पड़ी हैं, नुजूल की जमीनें हैं। अधिग्रहण के बाद जब इंदिरा गांधी ने नेशनलाइजेशन कर दिया, उसके बाद वो मिलें और जमीनें सब खाली पड़ी हैं। कम्युनिस्टों ने वो खेल खेला कानपुर को बर्बाद करने में, उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी, मतलब जितना कर सकते थे उतना कानपुर को बर्बाद कर दिया, विद प्लान किया।
विद प्लान
हमें लगता है उन पर अगर हम सही से काम कर लें, वर्कआउट कर लें, तो लोकल बॉडी प्लान बना सकती है। जैसे गंगा सफाई का पीछे मैंने, मुझे याद है कि कानपुर की लोकल बॉडी ने कहा था कि भाई गंगा की सफाई का इतना किलोमीटर इतने में हो जाएगा, वो पता नहीं कहाँ है प्लान, वो ज़मीन पर तो नहीं आ पाया या सामने नहीं आ पाया। लेकिन वैसे प्लानिंग, आपके पास आईआईटी है, आपके पास मेडिकल कॉलेज है, आपके पास इंजीनियर वो एग्रीकल्चर कॉलेज है, आपके पास हरकोट बटलर है। आप कानपुर शहर में हमें लगता है इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए या प्लानिंग के लिए जितनी संस्थाएं हो सकती हैं वो सब हैं। एक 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 सुभाषित है, मैं अक्सर उसको दोहराता हूं, शुक्र नीति में शुक्राचार्य शुक्र नीति प्रशासन को लेकर और महाभारत का शांति पर्व प्रशासन को लेकर बड़ा अच्छा बात करता है। वो कहता है कि योजकस्य तत्व दुर्लभा अयोग्यः पुरुषा नास्ति, कोई भी व्यक्ति अयोग्य नहीं है। अमंत्रम अक्षरम नास्ति, कोई भी अक्षर ऐसा नहीं जिससे मंत्र न बन सका। नास्ति मूल मनौषधम, ऐसी कोई जड़ नहीं है जिसकी औषधि न बन सके, और ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो बेकार हो। केवल योजना करने वाले की आवश्यकता होती है। मेयर का इतना बड़ा रोल है कि वो योजना का मुख्य मूल है। नगर महापालिका वो राज्य सरकार को प्रपोज कर सकती है, वो राज्य सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम कर सकती है। उसको वो दृष्टि चाहिए, योजकस्य तत् दुर्लभा, ऐसा योजनाकार आपको आवश्यकता पड़ती है। मुझे लगता है कि कानपुर जैसे शहर को तो बहुत अच्छे से विकसित किया जा सकता है और इसमें बहुत पोटेंशियल है। आज भी कानपुर, पहले कानपुर रेवेन्यू कलेक्शन में नंबर एक हुआ करता था, अभी दूसरे नंबर पर है। और इंडस्ट्रियलाइजेशन के मामले में पूरे देश में हम कहते हैं कानपुर इंडस्ट्रियलाइज एरिया है, लेकिन हकीकत ये भी है कि कानपुर अब सेल्स का पॉइंट बन चुका है। इंडस्ट्री तो कम्युनिस्ट खा गए, उनको पुनर्जीवित करने के लिए प्लानिंग और फ्री में मिल सकती है। आप आईआईटी से ले सकते हैं, तमाम एमबीए के कॉलेज हैं, उनसे कह सकते हैं प्लान बनाओ कानपुर में क्या क्या है, इस इलाके में विकास हो सकता है। आप एचबीटीआई से कह सकते हैं कि बना बताओ भाई क्या क्या हो सकता है। तमाम तरह के इंस्टीट्यूशंस हैं जिनको बिठाकर अगर आप कोऑर्डिनेट करना शुरू करें तो कानपुर का एक खूबसूरत प्लानिंग बनाकर राज्य को दीजिए। इस समय राज्य सरकार डेवलपमेंट करने के लिए परेशान है। आप रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर देखिए, नितिन गडकरी जी रोज बयान दे रहे हैं, आप हमारे पास लाओ हम बनाएंगे, आप लाओ तो सही है। राज्य सरकार कह रही है प्लानिंग बताओ। अब राज्य सरकार ने तय किया है 19 देशों के 21 जिलों में प्रदर्शन करेंगे। महाराज जी ने तय किया है कुछ दिन में हमारे यहाँ की टीम जाने वाली है इक्कीस बड़े उन्नीस बड़े देशों में।
तो भैया इस प्लानिंग को चार चांद लगा सकता है नगर महापालिका। कानपुर नहीं, मैं सभी सभी की बात कर रहा हूं। कानपुर तो चूंकि आप कानपुर के हैं इसलिए है कि कानपुर अपने दिमाग में बार बार आ जाता है, लेकिन ये एक मूल योजना हो सकती है। और ये विकास का मॉडल जब आप खड़ा करेंगे तो आप सोचिए कि ऑटोनॉमस बॉडी है और इसने विकास का मॉडल अगर खड़ा किया और पूरा देश इसको अडॉप्ट कर ले तो राज्य वो करेगा जो उसको करना चाहिए। राज्य आज वो भी कर रहा है जो नगर महापालिका को करना चाहिए, केंद्र वो करे जो उसको करना चाहिए, केंद्र आज वो भी कर रहा है जो राज्यों को करना चाहिए। तो अगर सब अपना अपना रोल तीनों समझ लें और तीनों में कोऑर्डिनेशन अच्छा सा बैठ जाए तो केवल एक कानपुर प्रांत क्यों, पूरे देश में आप विकास की बयार ला सकते हैं और परम वैभव पर ले जाकर खड़ा कर सकते हैं।
अपना कीमती समय हमको दिया, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, आज वार्तालाप कर रहे थे हम श्री दिलीप कुमार दुबे, D K Dubey जी से। उन्होंने स्थानीय निकायों को लेकर के जिस तरह से अपनी संवैधानिक व्यवस्था को परिभाषित किया, वो निश्चित रूप से मौजूदा और आने वाली पीढ़ी के लिए एक चुनावी सबक होगा कि कैंडिडेट को वोट देते वक्त वोटर ये ध्यान रखे कि जिसको वो वोट कर रहा है वो उस पद की गरिमा को, उसकी जानकारी को वो डिजर्व कर रहा है या नहीं। अभी हम चेयरमैन नगर पालिका, मेयर नगर निगम या चेयरमैन नगर पंचायत को एक राजनैतिक कार्यकर्ता या नेता की हैसियत से ही चुनते हैं। हमारी पसंदगी और नापसंदगी में उसकी काबिलियत का कोई पैमाना नहीं है, इस बात को निश्चित रूप से कहा जा सकता है। जब आम जनता इतनी जागरूक हो जाए कि मेयर को वो तब वोट दे जब वो पूरी तरह से मुतमईन हो जाए कि ये उस काबिल है, इसमें पार्टी के लिहाज से वोट करना अब बहुत ठीक नहीं रहेगा। इसलिए राजनीतिक दलों को भी चाहिए कि जो भी जनता से चुन करके स्थानीय प्रतिनिधि आ रहे हैं, जैसे पार्षद, सभासद, चेयरमैन या मेयर, वो इस तरह के कैंडिडेट दें, इस तरह के कैंडिडेट चुनाव मैदान में उतारें जो इन सारी काबिलियत से भरपूर हो। दुबे जी ने जो अभी तक व्याख्या की, जो बताया, दरअसल असली बात वही है और इसके लिए अभी तक कोई अवेयरनेस नहीं है, कोई जागृति का कार्यक्रम कहीं किसी भी स्तर पर नहीं चलाया जा सकता। दुबे जी ने यह भी बताया कि अगर प्रॉपर कानपुर की बात करें तो यहाँ पर इतने तकनीकी संस्थान हैं और इतना उन्नत टेक्निक है यहाँ पर कि विदेशों से लोग तो मदद ले लेते हैं, लेकिन हमारे अपने लोग, अपने शहर के लोग और अपने राज्य के सरकार के लोग उनका सदुपयोग नहीं कर पा रहे हैं। इसके लिए युवा पीढ़ी को आगे आना होगा। और दुबे जी ने जो बताया उसको पूरी तरह से जांच कर परख करके ही अपना रवैया और व्यवहार आगे करना होगा। धन्यवाद।